मित्रों, आज की कहानी का शीर्षक है ब्रांडेड छिद्र। आईआईटी मुंबई के शुरुआती बैच का स्नातक गैरों, गोरों के देश में उच्च पैकेज पर नियुक्त होने के बाद पीछे मुड़कर नहीं देखा मैंने। अपने पंखों को मजबूत और मजबूत करके ऊंची उड़ान भरता गया और अपनी उड़ान में उन्हें ही उपेक्षित कर गया जिन्होंने मेरे पंखों को शक्ति देने के लिए अपने लहू को जलाकर मेरे लिए साध्य जुटाए थे। इतना समय ही नहीं मिल पाया कि अपने जनक और जननी के पास पलटकर जा सकूं। मैं अपने आकाश को विस्तार देने में ही व्यस्त रहा और पराए आकाश पर धरती पर ही अपने आशियाना बनाकर बैठ गया। युवा होते पुत्र की आकांक्षा थी अपने पिता के देश को देखने समझने की। उसकी अंतिम इच्छा थी वो दादा दादी को देखे। मेरा छोटा सा शहर कुछ बदलावों के अलावा अब भी वैसा ही था। लोग वैसे ही थे और मेरे माता पिता भी वैसे ही थे, पुत्र पर दुलार लुटाने वाले। अपने दोहते के पैरों के पुराने से फटे जूते देखकर चुप के से मुझे कोने में ले जाकर दोनों मुट्ठी भरकर मुड़े तुड़े नोट थमाते हुए कहा, बाब, बाबू, बेटे को दुकान ले जाकर नया जूता दिला दे। गांव के मोची की दुकान से खरीदी गई सख्त टायर से बने जूते पहनकर जीवन जीने वाले मेरे पिता अपने पोते के पैरों को, के फटे जूते देखकर द्रवित हो गए। उन्हें नहीं पता था कि ये ब्रांडेड जूते लेटेस्ट फैशन है और इन ब्रांडेड छिद्रों के साथ ही इस एक जोड़ी जूते की कीमत चालीस हजार रुपए है, जो शायद मेरे माता पिता के साल भर के राशन के मूल्य के बराबर हो। मैं शर्म से आंख उठाकर नहीं देख पा रहा था। मैं वही छिद्र वाला ब्रांडेड जूता हूँ जो इतना महंगा हो गया कि अपने माता पिता को ही सुलभ नहीं रहा। मेरे माता पिता वही टायर से बने सख्त सस्ते जूते हैं, साथ निभाने वाले, पांवों को सुरक्षा देने वाले, ख्याल रखने वाले, सर्वत्र सुलभ। क्या ही अच्छा होता कि मैं ब्रांड में नहीं बदलता, क्या ही अच्छा होता कि मैं टायर का जूता ही रहता।
तो मित्रों, यह भावुक कर देने वाली रचना आपको कैसी लगी, आप अवश्य बताएँ। इसके साथ ही पेड़ भी लगाएँ, पेड़ बचाएँ भी और पानी की भी रक्षा करें, बचाएँ उसको, ताकि वो भविष्य में हमारे संतति के काम आ सके। धन्यवाद।